दोस्तों इस वीडियो में हम Axis Bank के best credit card का discussion करेंगे इस वीडियो में हम total ऐसे 6 credit cards को discuss करेंगे जो आज की date में best है अगर हम Axis Bank के credit cards की बात करें तो हमने यहाँ पे अलग-अलग ranking पे इने रख है जैसे सबसे पहले जिस credit card का हम discussion करेंगे उसे हमने rank 6 पे रख है फिर ऐसे ही rank 5 पे जो Axis Bank का credit card है उसे discuss करेंगे rank 4, rank 3, rank 2, rank 1 ऐसे करके हम 6 की 6 credit cards का discussion करेंगे यहाँ पे मैं आपको starting में बतायता हूँ क्योंकि हम इस वीडियो में 6 की 6 credit cards का discussion करने वाले हैं और हर एक credit card को मतलब कहीं न कहीं deep में जाके ही discuss करेंगे तो यही starting में बतायता हूँ कि वीडियो की lens जो है थोड़ी सी लंबी होने वाली है तो यहाँ पे मैं आपसे request करूँगा कि आप अपने better experience के लिए या तो 1.25x इसकी speed कर लीजे वीडियो की या फिर अगर आप थोड़ा और सुन सकते हो जाधा speed में तो 2x पे भी आप इस वीडियो को देख लो मलब आप अपने comfort के इसाब से देख ले ना बाकी 6 की 6 credit card के एक एक point को इस वीडियो में हम cover करेंगे अब यहाँ पे rank 6 पे जिस credit card को रखा है सबसे पहले हम उसे discuss करते हैं लेकिन उससे भी पहले एक चीज में आपको बतायता हूँ access bank ना अब यह आपको हरे credit card में देखने को मिलेगा कही ना कही एक feature जरूर मिलता है कि edge reward points देता है edge reward points ठीक है यह edge reward points जहाँ पे भी आपको देखे ना इस पूरी की पूरी वीडियो में सोच लेना वो feature हमारे कोई काम का ही नहीं है यह मैं आपको starting में इसलिए बता रहा हूँ ताकि हरे credit card में फिर कही ना कही एक feature जरूर आएगा देखो access bank के reward points अलग है और edge reward points जो है ना यह अलग है जहाँ पे भी edge reward point वाली बात है ना सोच लेना वो feature हमारे कोई काम का नहीं है अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ जैसे वो धारन के तोर पे access bank काना एक credit card है myzone करके ठीक है myzone credit card में access bank बोलता है कि भाई अगर आप 200 रुपे खर्च करोगे तो आपको 4 edge reward points मिलेंगे यानि मोटी-मोटी बात यह होगे कि 50 रुपे मागर खर्च करूँगा तो मेरे को एक edge reward point मिलेगा अब इन edge reward point से आपको कोई cash back नहीं मिलता access bank के ना एक पूरे की पूरी list है कि कुछ ना कुछ समान वो बेसता है बोलता है कि जैसे-जैसे edge reward point इकठे होते जाएंगे तो वहाँ से आप समान खरी सकते हूँ जैसे ओ धारन के तोरब एक चीज दिखाता हूँ यह raincoat है बजार में आपको यह 500-200 रुपे का raincoat मिल जाएगा लेकिन इस raincoat को लेने के लिए आपके पास कम से कम 3640 edge reward points होने चाहिए अब 3640 edge reward points कभी कठे होएंगे जब आप इन्टू में 50 यानि जब आप 1,82,000 रुपे खर्च कर लोगे कहीं ना कहीं इधर उधर जब तब जाकर कि आपके 3640 edge reward points ही कठे होगे यानि 1,82,000 रुपे खर्च करने के बाद मेरे को ये 1,82,000 रुपे का raincoat मिलेगा तो इसलिए मैं आपको ये starting में बता रहा हूँ क्योंकि बार-बार फिर हमारा ना हरे credit card में time waste होगा जहां पे भी edge reward point दिखे उस feature को सोच ले ना वो feature हमारे कोई काम का नहीं है अब यहां पे rank 6 पे जिस credit card को हमने रखा है उसका नाम है access bank का ora credit card अब ये जो credit card है ये किन लोगों के लिए तो मैं अहां पे आपको बतायता हूँ अगर मान लो कोई भी जैसे doctor से consult करना चाहता है online ऐसा नहीं कि हम देखो एक तो हम hospital जाते है एक आज कल online बहुत चल पड़े है कि हाँ जी doctor साब सामने आ गए है doctor साब से हम बात कर रहे है एक तो मतलब इसके लिए ये best है ठीक है अगर आपके घर में कोई ऐसा है जिसकी बार-बार doctor से consultation की ज़रुत पड़ती है कोई बिमार है या फिर medically अगर किसी को help चाहिए और वो चाहते है कि मेरे कहीं न कहीं पैसे बच जाएं तो उसके लिए ये credit card अच्छा है अगर आप एकदम fit and fine है तो आप इस credit card को ignore भी कर सकते हो अगर आपका कोई लेना देना नहीं है दोक्टर से आप दूर हो बहुत अच्छी बात है तो आप इस credit card को ignore भी कर सकते हो बाकी features है अपनी knowledge के लिए आपको पता होना चाहिए भी market में क्या-क्या चीज़े चल रही है तो फटा-फटा हम इसको इवर discuss कर लेते हैं ये credit card हमें चार चीजों के उपर एक तरह से फाइदा पहुंचाता है पहली चीज है प्रेक्टो ये प्रेक्टो प्लस जो है एक online consultation app है जिस पे सामने डोक्टर साब आजाते हैं जिस भी चीज का आपको इलाज कराना है उनसे आप बात कर सकते हो एक तो वहाँ पे मिलते हैं तूसरा है decathlon यानि आप एक brand है sports का ठीक है वहाँ पे आपको एक साड़े साथ सो रुपे का coupon मिल जाते है तीसरा है fitternity जैसे मिलब 1,2,3,4 वह करके दिखाते हैं आपको exercise की 1,2 fitness वाले वहाँ पे आपको fitness के session मिल जाते हैं ठीक है आजकल बहुत चोचले चल चुके हैं ओनलाइन ही system पे computer खोलो जी वह 1,2,1,2 ठीक है वह exercise करके दिखाते हैं और चोथा है आपके पास Indus Health Plus यह भी एक तरह से वही doctor consultation app ही है जहां पे आपको कुछ ना कुछ discount मिल जाएगा तो यह चार चीजे हैं basically जहां पे आपको discount मिलते है यह प्रेक्टो प्लस एक app है जहां पे आपको महीने में चार बार doctor के साथ consultation free में मिल जाएगी अच्छा आपको तो मिल ही जाएगी साथ में आप अपनी family के तीन members भी add करा सकते हो अब इन तीन members को जब एक बार add कर दिया तो change नहीं हो सकते तीनों members में कभी भी किसी को भी ज comment करेगा तो उस medicine का जो भी MRP होगा उस पर 20% का आपको discount मिल जाएगा ठीक है जी अच्छा अब यहां पर यह चीज होगी प्रेक्टो प्लस की ठीक है उसके बाद आगे बढ़ते हैं उसके बाद आगे एक चीज यह बोलता है मैंने ना पीछे यह link दे रख है ठीक है यह link प अगर मेरे को full body check up कराने ठीक है अगर मैं इस credit card का use करते हुए full body check up करवाता हूं तो उसकी जो मेरे को costing battery है वो battery है 19,399 उर्वे जिसके अंदर मेरे को लगभग 77 test मेरी body के किये जाएंगे ठीक है अगर मालो यही test में भार से करवाता तो मेरे को 21,999 पे पे करने पड़ते है यानि market price से मेरे को discount मिल रहा है जहां पर मैं 29,99 पे पे करता है यही credit card मेरे पास है तो मैं इसको कम rate मेरे को यह offer दे रहा है तो अब यह मैंने एक sample लेके बता दिया ऐसे बहुत सारे test है अगर आप कराना चाहो तो वो घर पे आजकल आ जाते है जैसे आजकल हर कोई आ जाते ह जो भी sports का समान है वो आप ले सकते हो ठीक है तो यह 700 रपे का आपको coupon मिल जाएगा अब आप access bank की अगर aura edge credit card की website पर जाओगे तो वहाँ बड़ा बड़ा आपको एक amazon का भी दिखाएगा बड़ा बड़ा की amazon का 700 रपे का आपको voucher मिलेगा लेकिन वो कुछ भी नहीं है ज इसके बाद तीसरा है जहां पर आपको चार इंटरेक्टिव वीडियो मिल जाएंगी ठीक है वही चीज वह वाली ठीक है और उसके अलावा 16 recorded sessions मिल जाएंगे वही अलग-अलग की meditation कैसे करते हैं और मतलब जो भी ठीक है तो सारे की सारी चीज़े तो कुछ dance once की वीडियों क कुछ वही आप जैसे डेली देख करके उसे perform कर सकते हो ठीक है तो वह सारे की सारी चीज़े है ठीक है उसके बाद चोता है आपका ये इंडस health plus इसके ओपर ज्यादा कुछ भी नहीं है साल भर में 500 रवे का आपको बस discount मिलेगा तो कुछ नहीं है बस ये वही एक तरह से consultation ही क्योंकि कई बार क्या होता है हम ना बार बार भी hospital नहीं जा सकते हमें कोई ना कोई ऐसा doctor ची होता है कि जो online आ जाए और मानलो मेरी OPD ले ले एक तरह से बस मिलने फटा-फट से और बता दे भी क्या अब मैं एकदम instantly करूं तो उसके लिए ये ठीक है मतलब अगर किसी को इसके बाद जो दूसरे रैंक 5 पर जिस credit card को रखा है उसका नाम है एक्सिस बैंक का विस्तारा credit card इस credit card की अगर हम बात करें तो ये credit card best है अगर आप flight की tickets book करना चाहते हो अब यहां पर भी मैं आपको बता दूँ देखो कोई भी credit card का जब हम जिक्र करते है ना तो credit card अपन आप पहले ये देखो कि आपके लिए कून सा credit card best है उसके बाद ही आप apply करना जोन सा भी आपको लगते है वो single link है उससे आप apply कर ले ना फिर जब customer care से access bank का वो official link है जब customer care से आपकी बात होईगी तो आप उन्हें बता सकते हो मतलब KYC के दो रहान भी आपको कून सा credit card चाह अब मान के चलो कि मैं अभी ठीक हूँ बिल्कुल ठीक हूँ तो मुझे लग रहा है कि वो access bank का औरा credit card मेरे लिए useless है लेकिन अगर यही चीज मान के चलो कि मेरे को ज़रोत होती medical की तो मैं उस credit card को अच्छा मान तो हर किसी की need है इसलिए मैं यह कहूँगा कि 6 की 6 credit card के एक पर आफ features देखो आप उसके बाद देखो कि आपकी need के हिसाब से कौन सा credit card फिर इनमें से best है ठीक है जी अब access bank विस्तारा credit card अगर मान लो किसी का flight से कोई लेना नी देना नी किसी को ना domestic travel करना है किसी को ना international travel करना है वो इस credit card को लात मारो और आगे बढ़ जाओ बाकि है तो उसके लिए फिर ये credit card बहुत अच्छा है क्योंकि access bank का विस्तारा credit card simply ये बोलता है देखो पहले तो इसकी जो joining fees और annual fees है वो पंदरा सोर पे है ठीक है welcome benefit जैसे ही ये credit card आपके पास आएगा आपको access देखो अच्छा पहली चीज इसके नाम में ही छुपा है access bank विस् दूसरा इसका tie up है सिर्फ और सिर्फ विस्तारा airlines है अब ये जो विस्तारा airlines है ना ये CV points देती है ठीक है मतलब आप कुछ भी खर्चा करोगे या मालो आपके पास ये credit card नहीं भी है तब भी आप विस्तारा की अगर fly to light की ticket बुक करोगे तो आपको CV points मिलते हैं club विस्तारा फीज दे दीजी ठीक है इस सब हो गया welcome benefit में आपको मिलता है कि जैसे ही एक credit card आपका activate हो जाएगा आपको एक ticket free मिलेगी economy class की अब आप उस ticket से कहीं पे भी domestic travel कर सकते हो भारत में कहीं पे भी आप चाहो तो दिल्ली से लेके सिर्फ चंडिगर तक की भी ticket करा सकते हो या फिर सिर्फ और सिर्फ base fair ही माफ होगा जो taxes लगते हैं वो आपको भरने पड़ेंगे जैसे मैंने नीचे यहाँ पे आपके लेक screenshot लगा दिया ये एक ticket है बैंगलोर से लेके दिल लेके इस ticket का price तो है 7000 something लेकिन इसका जो base price है वो यहाँ पे लिखा हुए तो यह जो सिर्फ base price है सिर्फ यह माफ होगा बाकी जो नीचे टेक्स टुक्स लगे है न यह सारे के सारे आपको भरने पड़ेंगे ठीक है तो जो free में ticket मिल रही है सिर्फ base price ही आपका माफ होगा ठीक है अच्छा इसके अलावा आपको club विस्तारा की यानि जो विस्तारा airline है उसकी अलग-अलग membership जैसे एक होती है base membership एक होती है silver membership एक होती है gold membership एक होती है platinum membership आपको यह जो base membership है यह free में मिल जाएगी अब base membership का फाइदा क्या है अगर मानलो आप कभी भी इस credit card का इस्तिमाल करके विस्तारा airline की flight की ticket book करते हो तो 100 रुपे खर्चा करने पर आपको 8 CV points मिलेंगे और 8 आपको tier points मिलेंगे अब यह क्या होते है CV points और tier points क्या होते है अच्छा एक चीज और मैं आपसे request करूँगा यह चीजे आपको ना बहुत मक्खन के जैसे समझ आ रही होंगी ऐसा लग रहा हो कि हाँ बहुत simple है लेकिन आप से में एक बार please request करूँगा कि आप एक बार na access bank विस्तार यह जो विस्तारा credit card है ना इसकी जब आप features खुद से पढ़ने जाओगे ना तब आपको पता लगेगा कि कितना confusing है मतलब इसमें आपको दो चीजे पढ़नी पढ़ती है एक तो features तो पढ़ने ही पढ़ने है साथ में यह club विस्तारा का क्या जोल है CV points क्या होते हैं base पे क्य short भी यहां पर आपके लिए लेकर लगाया ठीक है बहुत महिनत लगती है यह PPT PPT जो 6 credit card है यह बनाने में मेरे को 2 दिन का पूरा time लग गया तो बड़ी महिनत लगती है तो मैं आप से please request करूंगा कि आप अगर जरह से भी आपकी knowledge बढ़ रही है तो प्लीज इस वीडियो क मिलता हुससे ठीक है अच्छा आप यहां पर वापिस लोटते हैं topic पर तो यहां पर आपको बेस membership मिलती है बेस membership में आपको 100 रपे का खर्चा करने पर 8 cv points और 8 tier points मिलते है जो यह cv points मिलेंगे ठीक है अच्छा यह cv points 8 तभी मिलेंगे जब आप सिरफ flight की ticket book करो गया ऐसे आपको कि मैंने इस credit card से shopping कर ली कपड़े खरीद लिए तो 100 रपे का खर्चा करने में मेरेको 8 cv points मिलेंगे तब 8 cv points नहीं मिलेंगे तब कितने मिलेंगे वो मैं अभी आपको अगली slide में बताऊंगा अभी अगर सिरफ flight की ticket book करते हो तब 100 रपे का खर्चा करने में आपको air line पर जागे तो यह 2 रपे आपकी ticket में से कम हो जाएंगे तो यह cv points का काम हो गया अब यह tier points क्या करते है tier points का क्या काम है ठीक है यह जो आपको tier points मिलते है यह आपको help out करते है अपना वो enhance करने में जैसे मानलो अभी आपके पास base plan है ठीक है base plan से आपको silver plan प्लान है silver plan से आपको platinum plan प्लान है तो मानलो अभी आपको base plan मिला है हमारे को ठीक है अब base plan से मेरे को silver plan प्लान है तो मेरे पास कम से कम 15,000 tier points होने चाहिए और मैंने साल भर में 4 flight की ticket book कर ली होनी चाहिए तब यह मेरे को enhance करके जो मेरी membership है उसे silver membership में बदल देगा ऐसे silver से gold में बदलने के लिए मेरे पास 25,000 tier points होने चाहिए और 6 flight की ticket book की होनी चाहिए और platinum में आने के लिए 35,000 और ये 8 अब इसका फाइदा क्या है क्योंकि देखो base की अंदर मेरे को 8 सिरफ वो मिलते थे यानि 100 रपे का जब मैं खर्चा करता था तो मेरे को 8 CV points मिलते थे यही अगर मेरे पास platinum की membership होती तो 100 रपे का खर्चा करने पर मेरे को 11 CV points मिलेंगे तो ये समझ कि आप बात को की tier points का क्या काम है और CV points का क्या काम है ठीक है जी अच्छा उसके बाद आके बढ़ते हैं अब अभी तक हमने क्या देखा कि 15,000 रपे की मैंने fees दी जिस पर मेरे को 1 flight की ticket free मिल गई ठीक है उसके अलावा मेरे को base plan मिल गया club विस्तारागा उसके अलावा ये बोलता है कि अगर साल भर में आपको 3 economy class की ticket free मिल सकती ये न milestone benefit है ये बोलता है कि अगर आप साल भर में 7,000,000 रपे खर्च कर लेते हो तो आपको एक ticket और free मिल जाएगी जनी एक तो welcome benefit में मिली ही मिली थी उसके बाद साल भर में 7,000,000 रपे खर्च कर लेते हो तो दो यहां मिल जाएगी और अगर साल भर में 6,000,000 रपे खर्च कर लेते हो अपने credit card से तो आपको 3 ticket ये मिल जाएगी मालो आपने साल भर में 6,000,000 रपे खर्च कर दिये तो एक तो welcome benefit में मिली ही थी एक आप 3 आपक इदर उदर ट्रेवल करते हो तब तो ये credit card आपके लिए बहुत अच्छा है otherwise कोई फाइदा नहीं है ठीक है अब हमने base plan हमें मिला था वहाँ पे जहां 100 रुपे का खर्चा करने पर मेरेको 8 CV points और 8 tier points मिल रहे थे ठीक है लेकिन ये कब मिल रहे थे जब मैं सिर्फ और सिर्फ flight पे ही खर्चा कर रहा था ये flight की ticket book कर रहा था तब ही मिल रहे थे लेकिन अगर मान के चलो मैं इदर उदर कहीं और खर्चा करता हूं तो उस case में 200 रुपे का खर् करने पर CV points नहीं मिलेंगे सिर्फ flight की ticket book करने पर ही मिलेंगे अच्छा air accident cover मिल जाता है धाई करोट रुपे का मलब अगर कोई विमान दुर गटना हो जाए तो धाई करोट रुपे परिवार को दे दिये जाएंगे ठीक है फ्यूल सर्चार्ज कोई विवर नहीं मिलता ठीक है और बाकी आपको airport launch का access मिल जाता है quarter में तीन यानि quarter में sorry quarter में दो यानि आपके हो गए साल भर में 8 यानि साल भर में 8 airport launch के access आपको मिल जाएंगे लेकिन airports की लिस्ट बोग छोटी है तो मिलना सिरफ बैंगलोर दूसरा चैन्नाई तीसरा मुंबई चोथा कोलकता पांचवा हैदरावाज छटा डेली यानि सिर्फ और छे शहरों में इन छे में से अगर आपका बहुत जादा आना जाना है तब ठीक है अधरवाई जादा शहर नहीं है इसके अंदर ठीक है तो यह चीज है आच्छा उसके बाद आगे वहीं डाइनिंग डिलाइट एक्सेज वेंक वह क्या बोलते हैं बीस परसेंट डिसकाउंट मिल जाएगा जादा से जादा जो भी इनके पार्टनर रेस्टोरेंट्स हैं लेकिन यह फीचर कोई इतना खास काम का होता नहीं क्योंकि यह क्या करते हैं इनके इनके पंचाइस ही बहुत जादा होती है जैसे मालो पीजाट पकड़ लिया अब पूरे भारत में मालो 400 पीजाट है ठीक है तो अब क्या फाइदा हुआ 400 तो पीजा हटी है ना मलब समझगे आप बात को तो ऐसा नहीं है कि मेरे घर के पास वह पंजाबी डाब है तो उसके साथ टाइप है ऐसा नहीं है तो मलब वो लिखना वो है और बट मिलता इतना कुछ खास है नहीं ठीक है इसके बाद रेंक 4 पे जिस क्रेडिट काड को हमने रखा है यह बेस्ट है अगर आप फ्यूल पे कुछ पैसा बचाना चाहते हो लेकिन यह बेस्ट है एक्सिस बेंक में ही मतलब एक्सिस बेंक में फ्यूल के मामले में इससे अच्छा कोई क्रेडिट काड नहीं है लेकिन अगर इसके फीचर्स तो मैं आपको बताता ही हूँ लेकिन अगर आपको सच में फ्यूल के लिए बेस्ट क्रेडिट काड चाहिए तो मैं आपको यह रिकमेंड नहीं मैं आपको recommend करूँगा BPCL का SBI का octane credit card ठीक है अब यह जो octane credit card है इस पर आपको 6.25% तक का cashback मिल जाता है ठीक है मैं बताता हूँ अभी आपको दोनों ही compare करके बताता हूँ अब क्योंकि series ही चल रही है access bank के best credit card की तो अब बाकी मैं इदर उदर से निकल के भी आपको बताता हूँगा कि इसके comparatively आप दूसरा कुन सा ले सकते हो साथ साथ लेके चलेंगे ठीक है अब यह क्या नाम है Indian oil का access bank का जो यह credit card है यह सिर्फ और सिर्फ valid रहेगा Indian oil पे अब यह credit card क्या बोलता है इसकी जो एक तरह से क्या बोलते हैं फीस है जोइनिंग फीस इसकी 500 रुपे है और annual फीस की बात करें तो first year की निल है उसके बाद second year से 500 रुपे है अब कई कई बार कुछ ना कुछ company वंपरियां होती है जो sponsored होती है वो इसको free में दे देती है मतलब की lifetime free कर देती है मतलब यह जोइनिंग फीस जोइनिंग फीस कई बार अब कई बार offer आ रखा होता है कई बार नहीं आ रखा होता बाकी officially अगर आप access bank से लोगे या मैंने जो आपको link access bank को official दिया है वहां से आपको कई बार offer आ जाता है देखो access bank की तरफ से तो free भी कर देते हैं कई बार 500 रुपे होता है ठीक है तो काफी बार मेरे पास ने comments आत annual fees देनी पड़ेगे बाकी जब आप apply करो तो यह बार देख लेना अगर free हुआ तो वह access bank की करेगा उसमें हम कुछ नहीं करेगा मेरे हाथ में तो कुछ है नहीं access bank free करेगा तो free में मिल जाएगा ठीक है जी अब यहां पर उसके बाद इसके पहले feature की बात करें तो यह बोलत लाके अगर आप कुछ भी खर्चा करोगे तो आपको 100% का cashback मिलेगा यह लिखेंगे बड़ा बड़ा अब जब आप term in condition में जाओगे तो वहां पर बड़ा बड़ा यह लिखाओगा कि जादा से जादा डिसकाउंट 500 रुपे का ले सकते हो यानि बात यह बोलना वाई कि स जादा से जादा 500 रुपे ही आपको मिलेंगे यह इसका पहला feature है अब यह सिरफ पहले 30 days के लिए ही है तो मान के चलो यह feature यहीं 30 दिन के बाद खतम हो गया यानि यह credit card मैंने 500 रुपे का लिया और मैंने 500 रुपे बचा लिये as a welcome benefit ठीक है अब उसके बाद यह credit card आगे बोल 1000 रुपे का ही तेल डलवा सकता हूं यानि तेल तो मैं 10,000 का भी डलवा सकता हूं लेकिन cashback यह जो 4% का मिलेगा यह तभी मिलेगा जब 5000 रुपे मेरे जब खतम हो जाएंगे तब यह cashback मिलना बंद हो जाएगा अब 5000 का जादा से जादा benefit मिलता है तो इसका 4% हो गया 200 रु महिने अब यह 2500 रुपे जोइनिंग फीस हो गई या अगले एक साल तक हो गई उसके बाद हर महीने मैं 200 रुपे जादा से जादा बचा सकता हूं वो भी तब अगर मैं 5000 रुपे खर्च करूंगा अगर मालनो मेरे घर में 4 विलर ही नहीं है मेरे घर में सिरफ 2 विलर है अब यह credit card ठीक है अगर आपका खर्चा थोड़ा जादा है 10,000 रुपे तक का तब आपको SBI का BPCL credit card लेना चाहिए क्योंकि यहाँ पे 6.25% आपको cashback मिलता है तेल नलवाने पे और इसके अंदर जादा से जादा 625 रुपे हर महीने आप बचा सकते हो जैसे इसके अंदर हर मही 200 रुपे आप बचा पा रहे हो और cashback भी 4% के हिसाब से मिल रहे है यहाँ पे आप हर महीने 625 रुपे बचा पाओगे और cashback भी आपको 6.25% के हिसाब से मिल रहे है यानि अब आपको यह decide करना है भी अगर आपका तेल का खर्चा महीने का लगभग लगभग 9,000, 10,000, 11,000 क के आसपास है तो SBA का BPCL ले लेना अगर आपका petrol का खर्चा डीजल का खर्चा 5000 के आसपास है या उससे 4000-5000 के आसपास है तो Indian oil ले लेना अगर घर में two wheeler है petrol का कोई खर्चा ही नहीं है मानके चलो 1000 रुपे के आसपास ही petrol डलता है 2000 डलता है तो कोई भी credit card मत लेना fuel के भी नहीं है ठीक है जी अच्छा इसके बाद ये तो दो फीचर हो गए ठीक है इसके बाद तीसरा फीचर है 1% cashback मिलेगा कहीं पर शॉपिंग वॉपिंग करते हो तब और fuel surcharge waiver मिल जाएगा दोस्तों से लेगे 5000 के बीच में अगर आप petrol डलवाते हो तो fuel surcharge waiver मिल जाएगा औ ये rank 3 पे जो हमारा credit card है उसका नाम है access bank का ace credit card ठीक है अब access bank के ace credit card की बात करें तो अभी हाल फिलाल बहुत बड़ा devaluation हुए पहले ये बहुत अच्छा credit card था अब इसमें मैं आपको बताता हूं कि पहले ये क्या देता था और अब क्या devalue कर दिया है पहले ये बोलता था कि पहली चीज access bank का जो ये ace credit card है इसका tie up है google pay के साथ ठीक है ये बोलता था कि इस credit card को google pay में add करो और google pay से अगर आप utility bill की payment करते हो जैसे मालो आपने electricity bill, internet bill, gas bill, dth वेगरा वेगरा जो भी utility bill है उसकी अगर आप payment करते हो अब मालो मेरे घर में बिजली का bill आ गया let's suppose बिजल चाहे बिल आए 50,000 ठीक है कोई चकर नहीं है आपको पहले 5% का unlimited cash back मिलता था utility bill की payment बे अब utility के कितने खर्चिया है इंटरनेट का recharge कराना है mobile bill ये अपना water bill हो गया electricity बिल हो गया हर जगा में पैसे बचा सकता था पहले तो 5% का unlimited cash back ही मिलता था लेकिन अब उसके ओपर capping कर कि जादा से जादा बाब महीने में 500 रुपे ही बचा सकते हो सिर्फ 500 रुपे पहले unlimited था अच्छा इसके अलावा ये बोलता था कि 4% का आपको discount मिलता था ये भी unlimited था चाहे आप खर्चा करो स्वीगी पे चाहे Zometo पे चाहे Ola Services पे तब भी आपको 4% का unlimited cash back मिलता था अब इसे भी घटा दिया है और घटाया ऐसे नहीं है ये जो पहला फीचर है utility bill payment वाला जिस पे 5% मिलता है और ये जो दूसरा फीचर है जिस पे 4% मिल रहा है स्वीगी जो मेटो ओला वाला इन दोनों को मिला लो और combined आप 500 रुपे ही बचा सकते हो यानि कहने का मतलब कि अगर आपने स्वीगी पे मालो डिसकाउंट ले लेके 4% के इसाब से 400 रुपे बचा लिए ठीक है तो आप ये नहीं कह सकते कि मैं electricity bill पे बचा बचा करके 5% के इसाब से 500 रुपे बचा लोगा नहीं आप 400 रुपे का यहां benefit ले चुके हो तो यहां उपर वाले फीचर में सिर्फ जो access bank का इस credit card देता था उसके मुकाबले अब तो यह बिल्कुल खतम ही हो गया ठीक है लेकिन फिर भी वही बात आ जाती है कि 500 रुपे तो आप बचाई सकते हो हर महीं ने तो ठीक है मलब नीड के ओपर बात आ जाती है भी आपकी खर्चे अगर हैं ऐसे गी utility bill के या घर प मिलेगा ठीक है जी अच्छा पहले होता था कि कोई अपर limit नहीं है अब जो limit है वो मैंने आपको बता दिये यह जो तीसरा feature है कि कहीं पर भी खर्चा करो 2% का cashback मिलेगा इस पे अभी भी कोई limit नहीं है यह तीसरे वाला feature अभी भी unlimited ही है ठीक है अच्छा इसके लावा और बोलते हो कि 2% का cashback मिलेगा नहीं मिलेगा इसके अलावा अगर आप कोई भी सामान खरीते हो online उसकी अगर EMI बनवा लेते हो कोई cashback नहीं मिलेगा अब अभी एक बार payment कर दी बाद में EMI बनवा ली उस case में भी कोई cashback नहीं मिलेगा मानलो wallet loading कर दी पैसा उठाया इस credit card और Paytm wallet में डाल दिया Amazon wallet में डाल दिया कोई cashback नहीं मिलेगा रेंट की payment कर रहे हो कोई cashback नहीं मिलेगा अपने कोई outstanding balance भर रहे हो जो बकाया पड़ा है कोई cashback नहीं मिलेगा credit card कोई दूसरा है उसकी fees दे रहे हो ठीक है उस case में भी कोई cashback नहीं मिलेगा तो यह सारे के सारे यह है इनके MCC codes भी मैंने लिख दिया अगर deep में एक दम देखना है तो इसका आप screenshot ले सकते हो इन में से किसी भी चीज के ऊपर आपको कोई भी cashback access bank एस credit card में नहीं मिलेगा बाकी आपको साल भर में 4 domestic airport launch के access देता है एरपोर्ट की list यह रही ठीक है जी यह credit card हो गया फ्यूल सर्चार्ज वेवर मिल जाएगा आपको 1% का restaurant 20% वही 4000 प्लस restaurant है इनके बहुत अच्छी बात है जो कि है नहीं यहां मैंने screenshot भी लेके दिखा दिया है कि यह जो restaurant की बात करत ठीक है अब यहां greater noida में देखो दुबारा यहां Chicago पीज़ा आ गया एक यह वाओ momos आ ठीक है दुबारा देखते हैं कोलकता का मैंने लिया यहां पर देखो फिर से Belgian वैफल आ गया Belgian वैफल तो वही चीज है कि repeat अब यह Belgian वैफल हर जगा है गिन देगा अब हर शेर के गिन क से पता लगे 50 तो Belgian वैफल ही है तो वही चीज होगी कि लिखतना बहुत वह है कि लेकिन इतने सारे restaurants होते नहीं है ठीक है अच्छा फीस की बात करें तो 499 फीस है और इसे आप जोइनिंग फीस को माफ करवा सकते हो अगर आप शुरू के 45 दिन में अगर 10,000 उपे का खरचा कर लेते हो तो आपकी जो 499 फीस है इसे आप माफ करवा सकते हो ठीक है उसके बाद annual फीस पहले साल की माफ है और लेटर ओन second year से आपके 499 फीस लगेंगे जिसे आप माफ करवा सकते हो अभी भी 2,00,000 उप अगर आप साल बर में खर्च कर लेते हो तो आपकी annual फीस भी माफ और मेरी annual फीस माफ कर दो रेंट और आपका वोलेट लोड में जो भी वोलेट में कोई भी पैसा डाल रहे हो इसे आप annual फीस वेवर के खर्चे में काउंट नहीं कर सकते है इनके अलावा ही आपको 2,00,000 पर खर्च करने पड़ेंगे तब जाके आपकी annual फीस माफ होएगी ठीक है जी इसके बाद rank 2 पे जो credit card है उसका नाम है access bank का myzone credit card इस credit card की बात करें तो ये भी दो तीन ही feature देता है ठीक है बट ये बहुत जादा demand में रहता है पता नहीं मुझे क्यों रहता है बट बहुत ही जादा demand में रहता है पहला तो feature वही है कि movie ticket है buy one get one ठीक है मतलब आ आप हर महीने जादा से जादा एक तरह से 200 रुपे का discount ले सकते हो यानि साल भर में वही चीज़ है कि 2400 रुपे आप बचा सकते हो अच्छा है अगर आप movie movie देखने के शोकीन हूँ तो 2400 रुपे आपके साल के तो movie बच जाएंगे क्या रहता है इसके अंदर ये बोलता है कि दूसरी वाली टिकेट पे आप 200 रुपे बचा सकते हो तो किसी के साथ अगर आप देखना चाहते हो तो दूसरी टिकेट हर महीने आपको एक टिकेट फ्री मिल जाएगी तो अब ये बोल रहा है कि दूसरा फीचर ये है कि सोनी लिफ की आपको मेंबर्शिप मिल जाएगी वैसे जो बजार में मिलती है 900 रुपे की यानि जो OTT प्लैटफों में उस पर आप मुवीज देखो तो अगर ये क्रेडिट कार्ड लोगे तो आपको सीधा सीधा 4995 रुपे की जो सोनी लिफ की मेंबर्शिप है वो फ्री मिल जाएगी ठीक है जी अच्छा अब ये अगर आप साल भर में डेड़ लाग रुपे खर्च कर लेते हो इस क्रेडिट कार्ड से तो ये जो आपकी क्या नाम है सोनी लिफ की मेंबर्शिप है ये साल बाद अपन होगे इसमें फिर वही चीज आप नहीं जोड सकते हैं ना रेंट जोड सकते हो ना ही वोलेट लोड की ट्रांजेक्शन जोड सकते हो ठीक है इसके अलावा ही आपको डेड़ लाग रुपे खर्च करने पड़ेंगे तीसरा फीचर जो है पहले बहुत अच्छा था अब इस और जादा से जादा आप हर एक ओडर पे 120 रुपे बचा सकते थे जैसे कहने का मतलब मानलो आपने 200 रुपे का समान मंगा लिया तो इसका 40% बच जाएगा यानि 80 रुपे आपके बच जाते थे ठीक है मानलो आपने 300 रुपे का समान मंगा लिया तो इसका 40% बच जाता था तो यानि इस पे आपको 120 रुपे बच गए अब जादा से जादा 120 रुपे ही बचा सकते थे हर एक ओडर पे ठीक है और महीने में चार बार इस फैसिलिटी का लाव आप उठा सकते थे स्वीगी से तो अच्छा था लेकिन आप इसे भी घटा दिया इसमें ये बोल दिया कि अ ये बोलता है कि सिदा 120 रुपे का हीチャर बने इसकते थे ये उफर का फाइदा अब इसको सिरफ और सिरफ घटा करके दो बार कर दिया तो ये स्वीगी वाला फीचर भी एक तरह से खतम कर दिया कहीना कहीना मैं एक चीज यह उब्जर्व कर रहा हूँ एक्सेस बैंक का जो भी ग्रेडिट कार्ड है न साल में चार बार लॉंच के एक्सेस मिल जाएंगे आपको और यह पूरी लिस्ट है एयरपोर्ट की ठीके जी अच्छा इसके लावा वही एजरी वोड तो EMI में बदल जाएगी ठीक है और वही रेस्टोरेंट पे डिसकाउंट विसकाउंट जो सब मिलते हैं ठीक है फीस की बात करें तो 500 पे इसकी जोइनिंग फीस है फस्ट यह फ्री है उसके बाद फिर हर साल 500 पे देनी है माई जोन की भी वही कहानी है बहुत बार यह फ्र पे इसकी फीस आपको जोइनिंग फीस पे करनी ही पड़ेगी ठीक है जी अच्छा उसके बाद बेस्ट क्रेडिट कार्ड एक्सिस बैंक फ्लिप कार्ड ही है इसकी टकर में अभी तक तो मुझे कोई क्रेडिट कार्ड दिखा नहीं कोई एक्सिस बैंक ने निकाल लाँ भी इसमें भी devaluation हुआ है बताऊंगा मैं आपको सारा का सारा लेकिन उस level पे फिर भी नहीं हुआ बाकी आज की rate में best flip card ही है कि भाई कम से कम flip card पे जो मेरे खर्चें हैं उस पे मैं 5% तो बचा सकूँ जो मैं समान flip card पे पता ही कितने ऐसे समान है जो मैं flip card से खरीदता हूँ उस इसके अंदर एक diamond condition जो 12 अगस्त 2023 से add की गई है वो यह है कि flip card पे जब हम जाते हैं ठीक है तो वहाँ पे आजकल आपने देखाओगा hotel की booking हो गई और आपका क्या बोलते हैं flight की booking हो गई सब चीज़े flip card ने दे दिये तो बस अगर आप flip card पे जाके hotel और flight की अगर booking करते हो न तो पहले इस पे भी 55% का cashback मिल जाता था लेकिन आप इस पे cashback घटा करके 1.5% कर दे यानि सिरफ इन दो चीज़ों को छोड़ दो इसके लावा flip card पे और मिंत्रा पे जाके कोई भी आप समान खरीदो 5% का ही cashback मिलेगा ठीक है जी अच्छा यह तो हो गया इसका पहला feature यो tie-up brands हैं अब टाइब brands कोन से हैं clear trip, cure fit, pvr, swiggy, tata play और uber इन brands पे जाके अगर आप कोई भी समान खरीदोगे तो आपको 4% का cashback मिलेगा अच्छा आप flip card मिंत्रा को छोड़ दो इन brands को छोड़ दो इसके लावा कहीं पे भी कोई भी समान खरीदोगे तो आपको 1.5% क cashback मिलेगा अब कुछ चीज़े ऐसी हैं जिन पर कोई भी cashback नहीं मिलेगा पहले यह चीज़े सिर्फ इतनी थी अब यहाँ पर यह चार चीज़े और add कर दी गई है ठीक है जैसे कि मानलो अब आप fuel पर कोई खर्चा करते हो तो cashback कुछ भी नहीं मिलेगा ठीक है जी आमने जिसका बड़े उसको भेज दिया वो क्या करेगा 2000 पर एड कर लेगा उसके flip card के wallet में 2000 पर एड हो जाएंगे वो कुछ भी समान अपनी मर्जी से खरीज सकता है जैसे होता है कि मैंने आपको shirt दे दी लेकिन वो shirt आपको पसंद नहीं आई इससे अच्छा ही है कि मैं आ पैसा डाल दिया पतला के credit card से पैसा निकाल के flip card के wallet में डाल दिया कोई cashback नहीं मिलेगा इसके अलावा कोई jewelry खरीते हो या फिर मालो किसी बकाया कोई balance है या कोई loan loan चल रहा है उसका payment करते हो कोई cashback नहीं मिलेगा किसी credit card की fees भरते हो कोई cashback नहीं मिलेगा ये तो सारे पह अब इसके अंदर तो बहुत कुछ आ जाता है पता लगे कि जैसे पहली बच्चे क्या करते थे ओनलाइन कोई कोर्स खरीदना है तो ये भी उसमें आ जाएगा स्कूल स्टेशनरी, स्कूल बैग्स, सब कुछ, मतलब कितावे, वितावे, ओनलाइन, सब जो स्कूल एजुकेशन से रिलेटिड है उसके ओपर कोई भी कैश बैग अब आपको नहीं मिलेगा इसके मैंने सारे MCC जो कोड्स हैं, वो भी यहाँ पर लिख दी हैं आपके लिए, ये सब देख सकते हो आप, ये जो आखरी की चार ये चीज़े एड हुई है ना, इन सब के बीप में अगर देखना है भी क्या-क्या कैश बैक नहीं मिलेगा तो इसका आप स्क्रीन शोट ल नहीं मिलेगा, इसके अलावा इसका जो दूसरा बेनिफिट है वो है वेलकम बेनिफिट, वेलकम बेनिफिट में ये बड़ा-बड़ा लिख देते हैं कि गैरा सोर पे आपको सीधा-सीधा वेलकम बेनिफिट के तोर पे मिल जाएंगे, लेकिन उसकी टर्म एंड कंडिशन गैरा सोर पे ऐसे नहीं मिलते, पांसोर पे का वाउचर मिलता है, फ्लिपकार्ट पे यूज कर सकते हो, आप पांसोर पे का वाउचर मिलता है, जिससे आप मिंतरा पे यूज कर सकते हो, और सोर पे का वाउचर मिलता है, जिससे आप स्वीगी पे यूज कर सकते हो, तो ऐसे करके 1100 रपे मिलते हैं, लिखते तो ये बड़ा-बड़ा है कि 1100 रपे as a welcome benefit बंदे को लगता है, सीधा-सीधा account में ही आ जाएंगे अब ये जो flip card का voucher मिलेगा ये आपको 30 days के अंदर-अंदर मिलेगा जिसे आपको use करना होगा flip card पे जाके और 12 महीनों के लिए voucher valid होगा मिन्तरा पे जो आपको ये मिलेगा, 500 रपे का voucher नहीं मिलता exactly 500 का maximum discount ले सकते हो लेकिन मिलता है कुछ ऐसे है कि 15% का आपको discount मिलेगा, मालो आपने कोई भी समान मिन्तरा से खरीदा, तो उस पे 15% का आपको discount मिलेगा, और ये जो voucher है इसको आप कई बार क्या होता है कि मिन्तरा पे मैं गया, मिन्तरा पे पहले से ही कोई ना कोई discount चल रहा होता है, कि मालो 10% का पहले discount चल रहा है, तो आप ये नहीं कह सकते कि 10% तो ये चली ही रहा है, 15% का discount मिल जाएगा, नहीं, clubbing allowed ही नहीं है इसके अंदर, समझ की आप बात को तो ये 15% का discount मिलता है, जादा से जादा 500 रुपे यूज कर सकते हैं, ये मिन्तरा पे मिलेगा और 300 रुपे का discount मिल जाएगा स्वीगी पे, ठीक है जी, अच्छा, इसके अलावा ये स्वीगी हो गया, फिर age की बात करें, तो आपकी age 18 से 70 साल होनी चाहिए, अगर आप flip card का ये credit card लिना चाहते हो, joining fees 500 रुपे है annual fees 500 रुपे है, पहले ही होता था कि अगर आप साल भर में 2,00,000 का खर्चा कर लेते थे, तो आपकी annual fees माफ हो जाती में, एक airport launch के access में मिल जाते हैं, चार मिल जाते हैं, आपको साल भर में ये airport के launch के access के list है बाकी fuel surcharge waiver हो गया, 400 से लेकर के, 4000 रुपे के बीच में 1% का fuel surcharge waiver हो गया, ठीक है, तो ये सारे के सारे features थे, access bank के, best credit card के, और at last credit card best access bank का flip card ही है और बाकी 6 की 6 credit card हमने discuss की है, सारे के सारे, तो अगर आपको वीडियो जरा सी भी informative लगी तो please वीडियो को like, channel को subscribe ज़रूर करना मिलते हैं आप से अगली वीडियो में, अभी के लिए this is the end of the video, thanks for listening and thank you all